हिंदुस्तानी संगीत से जुड़ी हर चानकारी प्राप्त करने के लिए सबस्क्राइब करें हमारा चैनल संगीत शिक्षा इन हिंदी बैल आइकन को जरूर दबाए हमारा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए कि अग्याल खेलो दोस्तों स्वागत है आपका संगी शिक्षायन हंदी में मैं शिवम्कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यिप चैनल पर जो हमें देख रहे हैं जहां भी देख रहे हैं जो भी हमसे थोड़ा बहुत कुछ सीख पा रहे हैं और जो मैं सिखा पा रहा हूं उन सभी का मैं स्वागत करता हूं और आज मैं आपके लिए बहुती एहम टॉपिक लेगा हूं उससे पहले मैं कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं पहली बार तो आप प्लीज उसको सब्सक्राइब कर लें शेयर करें लाइक करें करें और जो भी पुराने वीवर्स हैं वह देख रहे हों तो प्लीज शेयर करें लाइक करें करें ताकि हर एक के पास जो संगीत सीखना चाहता है जो संगीत का सीखने की इच्छा रखता और जो सीखनी सकता या सीखने में कुछ असमर्त उसे मैसूस होती है तो वो इस वीडियो को देखकर सीख सकता है तो यह बेसिक टिप्स भी है और एडवांस टिप्स भी है बेगिनर्स के लिए है और यह बेगिनर्स से लेकर एडवांस लेवल तक की लिए है आज मैं आपको बहुत ही एहम टॉपियों की डिसकस करना चाहरा हूँ जैसे कि आपने थमनेल पर टाइटल पर पढ़ ले हुआ कि थाट और स्केल का रियाज क्यों करें या क्यों सीखें और कैसे करें यह भी दोनों चीज में बोलना चाहूँगा कि क्यों करें और कैसे करें या कैसे करें और क्यों करें चाहे पहले यह बात कर ले तो सबसे पहले क्यों करें इसका जवाब में देता हूँ फिर आपको कैसे करें इसका उत्तर भी मिलेगा तो सबसे पहले थाट और स्केल थाट आप जानते हैं दस थाट उत्तर भारता संकित पतिती में जिनमें 12 स्वरों को इक्कोली डिस्ट्रिब्यूट किया गया है सासा स्वरों में जो बारा टोटल हमारे स्वर हैं यानि कि जो बारा स्केल्स हैं कोमल और विक्रत कोमल और शुद्ध स्वरों को मिलाकर जो स्केल बनी है बारा स्केल जो बनी है कोमल रे शुद्ध रे और कोमल गा शुद्ध गा तो यह जो बारा स्वर हैं सारे मिलाकर विकरत और शुद्ध मिलाकर इनसे जो बारा स्केल बनी और इनसे जो थाट निर्मित हुएं दस थाट जो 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 जिनसे नाम है बिलावल, खमाच, काफी, आसावरी, भैरवी, भैरव, पूरवी, मारवा, कल्यान, तोड़ी यह जो था करें, इन्हें इसलिए करें क्योंकि सबसे इसकेल की बात करूंगा, अगर आपको हर एक स्केल की नौलेज होगी तो और अब क्लासिकल की बात करो, जैसे कि आप सी शाप से बजाते हैं अगर आप सी शाप से बजा रहे हैं ठीक है आप सी शाप से बजाते हैं आपकी स्किल निर्धारित है कि आप सी शाप से बजाते हैं अगर आप गाते हैं तो अब जैसे किसी के साथ अगर आप हर्मोनियम बजाना चाहते हैं अगर आप गाते हैं आपको अपने लिए बजाना है तो तो no problem पर अगर जैसे कोई दूसरा गारा है आपको harmonium बजाना सीखना है अगर आपको harmonium सीखना है तो आपको हर एक skill की knowledge होनी चाहिए क्योंकि जरूरी नहीं है कि वो पहला C sharp से गाया आपके मताबिक गाया वो अपने मताबिक गाया वो D sharp भी ले सकता है D b ले सकता है यानि दूसरा काला भी ले सकता है दूसरा सफेद भी ले सकता है ठीक है E ले सकता है तीसरा सफेद F ले सकता है 4th सफेद यानि 4th सफेद F sharp यानि 3rd black ले सकता है 5th black ले सकता है और ये भी ले सकता है 4th और 5th black भी ले सकता है, F sharp भी ले सकता है, G sharp भी ले सकता है, F G, कोई भी note ले सकता है, तो आपको हर एक skill पे knowledge होने चाहिए, for example, जैसे ही महले किसी ने कहा, दूसरे काले से, दूसरे काले से, बिलावल, राग बिलावल दीजे, या भैरवी, common, तो आपको पता को ताप तुर तुरू आपने अबिलावल का कोड लगा दिया, तो यह आपकी विलावल हो, sorry, भैरवी, बैरवी, बैरवी, लाव्या बैरवी, राग पता को किसी ने कहा, कि पहले काले से, तो आप तुरू पहले काले से, तो यह आपका हो गया, तो कहने का मतलब यह है, यह यह तो just for example, मै है कि आपको हर एक आगशा है कि ताकि आप अच्छी में कर आँदे इसड़ नोट कर सकते हैंifter लंड़ों ईब तॉटेंज पड़िय। को हर एक सकत्ट होगी एच और ईवेग एवरी सिंगल दुए अब फिरकुछ नहीं बचेना उसके कि देस्सा एक अन्य गब tagle में सारेखों वृ मन लग रहे हैं ठीकड़े हैं विडू में उस फिल्मी संगीत है पिल्म संगीत जो है दिस जो हैं ने से कोई गाना है कोई बीड़ी आकर आपको सुना रहा है है या अप खुद गहा रहे हैं जैसे उसकी natural scale जो है जो भी उसकी scale है जैसे मान लिजे अगर वो F minor पे गाये जा रहा है यानि कि F से गाये जा रहा है F minor पे तो अगर आप उसको और नीचे कर लेंगे यहां कर लेंगे C minor पे कर लेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा उस गाने की वो जो quality है वो खतम हो जाएगी क्योंकि वो और इनल उस scale पे अच्छा लगेगा या कोई गाना चाहता हो जो scale पे आप अगर संगत करने बैठे हैं तो आपको knowledge होने चाहिए कि हाँ मैं हरे scale से बजा सकता हूँ कहने के मतलब यह है अब जैसे कि आप कोई गाना गाते हैं जैसे for example अगर मैं कोई अपनी गजल कहा हूँ जैसे कि माली जै मैंने यहाँ compose करी है मुझे यहाँ अच्छा लगता है दूसरे blacks है यानि दूसरे काले से मैंने इस scale compose किये हाला कि मेरा भी first black ही है रियास करने के लिए scale first black ही रखने चाहिए मैंने बताया था कि रियास किस scale पर करने लड़के लड़किया और बच्चे और बॉइस मैंने सब के लिए बताया था रियास करने के लिए तो आप एक दो नोड़ ऊपर नीचे कर सकते हैं प्रावलम नहीं है या fix भी रख सकते हैं इसमें पर जब light music की बात आती है या संगत की बात आती है तब scale कुछ भी हो सकती है कहने मतलब कि कुछ भी हो सकती है each and every note scale हो सकती है वो सा हो सकता है क्योंकि सा हर जगा सा grass ओर होता है किसी भी rock का गीत का grass ओर कहलाता है सा शड़ज़ तो जैसे कि अब मैं कोई गजल का रहा हूँ कैसे कहदो के मुलाकाद नहीं होती है कैसे कहदो के मुलाकाद नहीं होती है तो I am comfortable here, मुझे दूसर काले से अच्छा लगता है, अब जैसे मैं अगर इसे और नीचे कर दो, कैसे कहे दो की मुला का, तो यहाँ बेस ज्यादा आ रहा है, तो वो शब्द सुना ही नहीं दे रहा है, clear, गाने को तो यहाँ पर भी गा सकते हैं, पर उस संगीत का या उस गीत का, शब्दों का निर्वा, clear नहीं हो पाएगा, या सुनने वालों का समझ में नहीं आएगा, कि आपने क्या बोला, हाला कि हर स्केल से गाना ही चाहिए, यह बात तो सच है कि हर स्केल से आप गाएं, हर स्केल से गाना आना ही चाहिए, कहने कि मेरा मतलब है कि हर स्केल से गा लाकर बताना पड़ेगा यानि कि मैं फॉर्थ से शुरू करूंगा तो आपने आप पहुंच जाएगा टोटल बारा नोट होंगे वन टू थी फॉर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन लेवें ट्वेल अगर मैं यहां से शुरू करूंगा वह तो यहां से शुरू इसकी सॉलीशन मैंने निकाला है कि एक एक थाट को मैं बारा स्केल में आपको इच एन एवरी थाट इच एवरी 12 स्केल मैं आपको बताऊंगा वन बाइवन तो आप इस वीडियो को देखें और आगे भी जो वीडियो आएंगे कि थाट बिलावल थाट कमाज सीरिज वाई तो यह दस थाटो का करण है स्केल बिलावल खमाज और काफी एसवरी, भहरवी भारव पूरव़ी मारव तोरी कल्यान और तोडी तो यह से सक्केल में हाईएपको बताऊंगा कैसे बजाना है ताकि आपक एपले कम से कम थाट नियुकार क्न बेसना ने थाट की और विय ख करूंगा एक थार्ट में कि अलंगकार और कुछ बेसेक बेसे की बजाए आपको सकल कवर होने लगेगी तीर धिरे तो यह मेरी आज की आपसे यह काला क्यों कregen कि नहीं तब कहने को हर्मोनियुम टेंड़ी और सिंग टिप्स फिर इसके बाद बहुत से टॉपिक हैं हर्मोनियम बिना देखे कैसे बजाना है हर्मोनियम बिना देखे कैसे बजाना है हर्मोनियम बिना देखे कैसे गाएं यह सब टिप्स हैं यह सब टिप्स इसी से हैं बेसे के हर्मोनियम बजाने की टिप्स में बताऊंगा जो मैं अब क्वाइब होंगा तो यहां से पहला किरम मैंने शुरू किया है फीर से स्यरू किया है फस्ताइम और इस से स्केल के लिए कहां से शुरू यहां से रियास करें वेस्ट चीजे थी और कुछ हर्मोनियम टिप्स और बताएं थी तो चलिए इसी के साथ समाप्ति करते हैं इस वीडियो की और अगला वीडियो आप देखें थाट बिलावल इंट 12 इसकेल हर्मोनियम और सिंग टिप्स थैंक यू कीप वाचिंग शेयर इ लग एट सब्सक्राइब एट थैंक यू लव यू